नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है MP online CSC business training के इस चैनल पर। जैसे कि आपको पता है कि patwari के फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और patwari के फॉर्म भरने के लिए आपकी जो vypam का पंजीयन है, यानी कि जो पीईबी का सामान्य पंजीयन है, वो आपका अपडेटेड होना चाहिए। अपडेटेड होने का मतलब कि आपकी ekyc कंप्लीट होनी चाहिए, उसमें आपकी लेटेस्ट फोटो होनी चाहिए, उसमें आपके डॉक्यूमेंट प्रॉपर तरीके से अपलोड होने चाहिए। ये सारी चीजें किस प्रकार से करनी, किस प्रकार से आप अपनी प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं, कैसे उसमें अपलोड होने वाले डॉक्यूमेंट को resize किया जाता है, कैसे ekyc करना है, आज के वीडियो में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने के पहले आपको एक आवश्यक जानकारी देना चाहता हूं। आज है संडे और आज चल रहा है हमारे कोर्स में 50% का डिस्काउंट। यदि आप एमपी ऑनलाइन और सीएससी की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, पूरा काम सीखना चाहते हैं, तो हमारा कोर्स है MP online CSC business complete training course, जिसमें आज आपको मिलेगा 50% डिस्काउंट। ये कोर्स आपको एक साल के लिए 600 का मिलता है, लेकिन आज अगर आप ज्वाइन करते हैं तो ये कोर्स आपको मिलेगा मात्र 300 में, जिसमें लगभग 550 से ज्यादा ट्रेनिंग वीडियोस के माध्यम से आपको सिखाया जाएगा। इसके अलावा यदि आप घर बैठे कंप्यूटर सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं तो हमारा ये कोर्स है 90 डेज का बेसिक कंप्यूटर सर्टिफिकेट, जो सभी सरकारी और प्राइवेट जॉब में वैलिड है, जिसमें आपको मिलेगी सर्टिफिकेट की सॉफ्ट कॉपी और साथ ही साथ जो इसकी हार्ड कॉपी, ओरिजिनल कॉपी, वो बाय पोस्ट आपको आपके घर में भी पहुंचाई जाती है। इस कोर्स में भी आज 50% का डिस्काउंट चल रहा है। इन कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए अभी डाउनलोड करें Computer Gyan Kendra ऐप। ऐप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अपनी पीईबी की प्रोफाइल को अपडेट करने के लिए सबसे पहले गूगल पर जाकर आप सर्च कर लें पीईबी एमपी ऑनलाइन। यहां पर हम एंटर करेंगे। इस बार दो वेबसाइट के माध्यम से हो रहा है ये ये आप पीईबी की वेबसाइट से भी कर सकते हैं या फिर E S B dot M P online dot G O V dot in, ये दोनों वेबसाइट के माध्यम से इसके फॉर्म जो है patwari के वो भरे जा रहे हैं। अभी यहाँ पर हमको अपनी प्रोफाइल अपडेट करने के लिए हमको जाना है उम्मीदवार प्रोफाइल में। यहाँ पर जाने के बाद प्रोफाइल पंजीकरण फॉर्म संशोधन सेकेंड ऑप्शन दिया गया है, इसको सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप अपना सामान्य पंजीयन क्रमांक और पासवर्ड अपलोड करेंगे और उसके बाद इसे लॉगिन करेंगे। सामान्य पंजीयन क्रमांक और पासवर्ड यदि आपको नहीं पता है, आप भूल गए हैं, तो इसे किस प्रकार से निकालना उसके लिए एक अलग वीडियो हमने ऑलरेडी अपने चैनल पे दिया हुआ है, उसे जाकर जरूर देखिएगा। अब यहां पर सामान्य पंजीयन क्रमांक और पासवर्ड डाल के हम इसे लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से नीचे ekyc के लिए यहाँ पर दिया जाएगा। यहाँ पर दो प्रकार से आप ekyc कर सकते हैं, एक ओटीपी के माध्यम से, एक बायोमेट्रिक के माध्यम से। ekyc का मतलब होता है आपके आधार का सत्यापन किया जाएगा। यदि आपके आधार पे मोबाइल नंबर लिंक है तो आप ओटीपी के माध्यम से आसानी से इसको ekyc को कंप्लीट कर सकते हैं। यदि आधार कार्ड में मोबाइल नंबर ऐड नहीं है तो आपको बायोमेट्रिक के माध्यम से करना होगा और बायोमेट्रिक में केवल और केवल कोजेंट की डिवाइस ही इसमें इस्तेमाल की जाती है। मॉर्फो या मिंत्रा के माध्यम से vypam सपोर्ट नहीं कर पाएगा, इस कारण से उसके माध्यम से आप इसमें ekyc नहीं कर पाएंगे। इसीलिए विशेष तौर पर ध्यान रखें, यदि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको आधार में मोबाइल नंबर लिंक करवाना बहुत ही आवश्यक है। अब यहां पर हम ओटीपी के माध्यम से सत्यापन पे चेक करेंगे और आगे बढ़े ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहां पर आप चेकबॉक्स दिया है, चेकबॉक्स पे चेक करेंगे और ये नीचे जो कैप्चा दिया है इस कैप्चा को फिल करके जनरेट ekyc OTP पे क्लिक करेंगे। आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जिसे आप यहां पर प्रविष्ट करेंगे। उसके बाद चेक बॉक्स पे चेक करेंगे, गेट डिटेल ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। गेट डिटेल पे क्लिक करने के बाद आपके पास आपकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन यहां पर आपका फॉर्म ओपन होकर आ जाएगा। इसे एक बार सभी जानकारी को चेक कर लें। चेक करने के बाद नीचे दिए गए चेक बॉक्स पे चेक करेंगे और पंजीयन संशोधित करें ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगले पेज पर आपको यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने से मतलब सबसे पहले आपको अपना टेम्पलेट यहाँ पर अपलोड करना होगा। टेम्पलेट में कुछ इस प्रकार से आपको अपनी फोटो लगानी है, यहाँ पर आपको साइन लगाना है और साइन के बाद नीचे यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है इस सभी को यहाँ पर आपको टाइप कर लेना है, लिख लेना है हाथ से। और लिखने के बाद आपको उसको स्कैन कर लेना है। स्कैन करने के बाद इसका साइज आपको 220 केबी से कम रखना है। 220 केबी से कम आपका साइज किस प्रकार से आपको करना है, चलिए मैं आपको एक बार बता देता हूं। यहाँ पर जैसे ये आपका डॉक्यूमेंट है, ये इस प्रकार से हमने फोटो लगा ली है, साइन लगा लिया है, नीचे लिख दिया है। अब इसका साइज लाइक यहाँ पर अभी 62 केबी है। अगर आपका साइज आपका 220 केबी से ज़्यादा है तो या इसे आप ऑफिस पिक्चर मैनेजर पे ओपन कर लीजिएगा। इसे यहाँ पर करने के बाद एडिट पिक्चर ऑप्शन पे जाएंगे, रीसाइज ऑप्शन आपको दिखाई देगा, रीसाइज ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पर pre defined width and height, इसमें जाकर आप इसके माध्यम से जो भी ऑप्शन सिलेक्ट करते जाएंगे तो इसका साइज जो है यहाँ से छोटा होता जाएगा। तो आप डायरेक्टली यहाँ से भी इसके साइज को छोटा कर सकते हैं। सबसे आसान तरीका साइज कम करने का ये है। तो चलिए यहाँ पर हम अपने प्रोफाइल को यहाँ पर अपलोड कर देते हैं। अपलोड करने के बाद व्यू इमेज बटन पे क्लिक करेंगे। व्यू इमेज पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपके डॉक्यूमेंट की फोटो, साइन और जो आपका हैंड रिटन है वो दिखाई देगा। तीनों बॉक्स पे चेक करें, upload photo signature hand written पे क्लिक करें। इसके बाद आपको कुछ इस प्रकार से डॉक्यूमेंट आपका दिखाई देने लगेगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अब अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, जो कि आपका बर्थ सर्टिफिकेट से रिलेटेड टेंथ की मार्कशीट और आपका कास्ट सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। मुख्य रूप से समस्या यहाँ पर आती है कि ये फाइल अपलोड नहीं होती क्योंकि इसकी जो साइज है वो चाहिए है 150 केबी से कम होनी चाहिए और जो इसकी विड्थ और हाइट है वो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर डिफाइन की गई है। 700 और 800 पिक्सल के बीच में इसकी विड्थ होनी चाहिए और हाइट जो है वो 400 से 950 पिक्सल के बीच में होनी चाहिए। तो यदि आप इसकी हाइट मिनिमम भी रखते हैं तो भी इसका साइज 150 केबी से ज्यादा चला जाता है, जिस कारण से सभी को अपलोड करने में समस्या होती है। किस प्रकार से इसका सॉल्यूशन है, इसके लिए हम इसे ओपन करेंगे फोटोशॉप में। फोटोशॉप में ओपन करने के बाद यहां पर आप फाइल में जाएं, न्यू ऑप्शन पे क्लिक करें। न्यू ऑप्शन में जाने के बाद जो इसकी विड्थ है जो कि दी गई है यहां पर 700 से 800 के बीच में रखनी है, तो इसकी विड्थ हम रख लेते हैं यहां पर 705 और जो हाइट दी गई है हाइट रखनी है आपको यहां पर 400 से 950, तो इसकी हाइट हम यहां पर रख लेते हैं 550 और इसको हम करेंगे ओके। कुछ इस प्रकार से हमारे पास एक पेज ओपन होके आ जाएगा। अब यहां पर हम अपने डॉक्यूमेंट को भी ओपन कर लेंगे। डॉक्यूमेंट ओपन करने के बाद एक एक करके इन डॉक्यूमेंट को हम अपने इस पेज में सेट करेंगे ताकि ये जो साइज है इसके हिसाब से सेट हो जाए। यहां पर रखने के बाद ये कुछ इस प्रकार से हमने इसको यहाँ पर इसके बराबर सेट कर दिया है और इसको हम करेंगे सेव एस। सेव एस करने के बाद हम इसको डेस्कटॉप पे ही सेव कर लेते हैं एज अ जेपीजी फाइल और इसका कोई भी हम एक नाम दे देते हैं, ए वन नाम से हमने इसको सेव कर दिया है। इसको ओके करेंगे। इसी प्रकार से जो दूसरा डॉक्यूमेंट है हमारा, हम दूसरे डॉक्यूमेंट को भी इसी सा-, इसी साइज के पेपर में ले लेते हैं। कंट्रोल टी दबाया हमने, इसके साइज को छोटा किया और इसके बराबर यहाँ पर इसको हमने सेट करके इसको भी किया। फाइल पे जाएंगे, सेव एस पे जाएंगे, जेपीजी ऑप्शन पे जाएंगे और इसका नाम हमने ए टू रख दिया और इसको हमने सेव कर दिया। तो ये दोनों डॉक्यूमेंट हमारे सेव हो गए हैं। अब सेव होने के बाद एक बार हम इनके साइज को रीचेक कर लेते हैं। ए वन पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक सौ इक्कीस के बी आ गया है और एडिट पिक्चर में रिसाइज पे जाएंगे तो यहाँ पर देखिए सात सौ पाँच बाई साढ़े पाँच सौ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ये बहुत ही आसानी से अपलोड हो जाएगा और इसके बाद अपलोड ऑप्शन पे जाकर हम इसे अपलोड करेंगे। तो इस प्रकार से हमारे दोनों डॉक्यूमेंट अपलोड हो गए हैं। अब हम करेंगे सबमिट डिटेल। सबमिट डिटेल पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार से आपकी जो प्रोफाइल है उसकी रिसिप्ट जनरेट होके आ जाएगी। यहाँ पर प्रिंट प्रोफाइल रिसिप्ट पे क्लिक करके आप अपनी प्रोफाइल को यहाँ पर प्रिंट करके या सेव करके आसानी से रख सकते हैं। इस प्रकार से आपकी जो प्रोफाइल है वो कंप्लीटली अपडेट हो चुकी है। अब बहुत ही आसानी से आप अपने patwari के फॉर्म को इसका उपयोग करके भर सकते हैं।